हेलो गाइस, मेरा नाम है मयंक, तो स्वागत है आपका एक न्यू GTA 5 की वीडियो में। तो गाइस यार कैसे हैं आप सब लोग, I hope आप सब बढ़िया होंगे। पिछले वाले एपिसोड में आप सबको पता होगा अपनी चेस को वापस आ चुकी है, बैनी ने उसको फ्री में सही कर दिया है। पता नहीं यार कितने ज्यादा पैसे लगे हैं बैनी के, लेकिन बैनी ने अपने को एक चीज बोली थी कि जो भी पैसा लगेगा वो सबका सब पैसा मैं देने वाला हूँ माइकल, तो दिक्कत की कोई भी बात नहीं है। और इस टाइम पर थोड़ी सी यार इमरजेंसी है, अपना ये जो छोटा वाला डॉग ही है इसको हो चुका है फीवर, तो अपने को ना इसको मेडिसिन लाने के लिए लेकर के चलना पड़ेगा। और बाकी सामने से इतना ज़्यादा शोर क्यों आ रहा है, और लेस्टर को अभी तक मेरे पास आ जाना चाहिए था, क्योंकि आज मैंने दो चीज़ें बहुत ज़्यादा बड़ी वाली सोची हैं। देखो पहला काम ये है कि अपने को अपनी Lamborghini Countach and Lamborghini Sian उनको दोनों को सेल करना है। और ये क्या चल रहा है यार इधर, एक मिनट, ये कोई आंटी है शायद से, ये इसका डॉग है और ये लेस्टर के पीछे है। अरे यार इतने क्यूट से डॉग से लेस्टर तू डर रहा है, जल्दी से नीचे उतर जा यार। वो कह रहा है कि ये मेरे को काट लेगा। यार छोटा सा डॉग अपने साथ खड़ा है और नहीं काटेगा यार, मेरे को पता है डॉग दिल के बहुत ज्यादा बढ़िया होते हैं, उसको बिल्कुल भी नहीं काटने वाला। मैं बोल रहा हूँ लेस्टर कुछ भी नहीं करेगा, लेकिन नहीं, उसने सही में लेस्टर के ऊपर अटैक कर दिया है और लेस्टर के पीछे भाई वो पागलों की तरह पड़ चुका है। और लेस्टर भाग ले यार, मैं कुछ भी नहीं कर सकता। और वैसे ना अगर मैं बीच में आया तो ये मेरे को भी काट सकता है। और लेस्टर ये प्रॉब्लम तेरे को खुद ही सॉल्व करनी पड़ेगी। और कहाँ गया ये तो, ठीक है भाई ये यहाँ पर छुपा हुआ है। फाइनली गाइस इस टाइम पर वो जो डॉग है ना अपने मालिक का कहना मान करके बाहर जा चुका है। और लेस्टर ठीक है यार, अब तो नीचे की साइड उतर सकता है। पता नहीं यार ऐसा हुआ क्या था, वो डॉग लेस्टर के पीछे पड़ गया। एक तो पहली टेंशन है अपने को अपने छोटे वाले डॉग को लेकर के जाना होगा, और ऊपर से उसका डॉग अलग पागल हो गया था लेस्टर के ऊपर। और अब कोई दिक्कत की बात नहीं है लेस्टर, अब जल्दी से ना अपने को भी पेट क्लिनिक पर चलना पड़ेगा। अपॉइंटमेंट वगैरह हमने तो ले ही लिया है और हम चलने वाले हैं अपनी फूडो गाड़ी में। देखो गाइस जेस्को में हम लोग नहीं जाएंगे क्योंकि जेस्को कल ही रिपेयर होकर के हटी है और मैं नहीं चाह रहा कि उसमें कोई भी सिंगल स्क्रैच लग जाए। और बाकी जो अपनी चैलेंजर है आज उसका भी मैं कलर वगैरह चेंज करवाने वाला हूँ। पहली बात तो ये थी अपनी दोनों लैम्बोर्गिनी मैं सेल करूंगा, मैंने एक बताई थी और निकाल ले आराम से, ठीक इसको मत उछल देना। एक मिनट एक मिनट लेस्टर, एक मिनट, पहले मैं ना अपने छोटे वाले डॉगी को साइड कर लेता हूँ। और बाकी ये कुछ अंकल हैं, इनका ये ट्रक है जो अभी ले जाएगा ये, पता नहीं यार हमने अभी सोचा नहीं है हम लोग किसको सेल करने वाले हैं, हमने पहले ही ट्रक मंगवा लिया है। देखो गाइज ये जो दोनों गाड़ियां हैं ये हम लोग सेल कर देंगे। मेरे को पता है कि आपको बढ़िया नहीं लग रहा होगा, लेकिन गाइज इनको मैं इतना भी चलाता नहीं हूँ तो अपने लिए वेस्ट है और अपने को पैसा ही मिलेगा। और इसको देख लो, बूढ़ो गाड़ी लेकर के आया और जंप वगैरह करानी शुरू कर दिया है। और रुक जाए एक मिनट के लिए, मेरे को बैठने दे गाड़ी में, अपने को ना क्लिनिक के लिए निकलना होगा। तो ठीक है यार, अब जल्दी से ना मैं गाड़ी में बैठ चुका हूँ और इसको भी उठा करके बिठाओ, एक तो इसकी अलग ही टेंशन है। आजा जल्दी से गोदी में बैठ। चलो गाइस इसको ना मैंने उठा करके गोदी में तो बिठा लिया है और मैंने लेस्टर को बोल दिया कि देख यार आराम से ड्राइव करना गाड़ी को, क्योंकि ना इसकी तबीयत थोड़ी ज़्यादा ही खराब है। और बाकी डॉक्टर से हमारी फोन पर बात हुई थी, वो कह रहा था कि बस इसको थोड़ा सा फीवर होगा और यार ये कहाँ विलेज से आकर के यहाँ पर खड़ी हो चुकी है, पता नहीं ट्रैफिक वगैरह ना उसको कोई उड़ा कर चला जाए, बाकी सब कुछ सही है। तो चलो ठीक है लेस्टर, इतना भी स्लो नहीं भगाना, थोड़ा सा इसको तेज भगाना है। और बाकी यहाँ पर ना ट्रैफिक सुबह के टाइम बहुत ज़्यादा कम होता है, तो हम लोग शायद से जल्दी पहुंच ही जाएंगे। और मेरे को तो डर ही लग रहा है क्योंकि लेस्टर गाड़ी को ड्राइव कर रहा है। जल्दी भगा लेस्टर, अपने को आज बहुत ज़्यादा काम करने हैं, अपनी चैलेंजर का कलर बदलवाना है और सीएन एंड काउटैच को सेल करना है। मैं सोच रहा हूँ उनको ट्रक में लोड करवा लिया है, पहले कोई भी शोरूम ले जा करके उनकी जो भी वैल्यू होगी वो पता कर लेंगे और बाद में हम लोग बैनी के पास जा करके उसका रेट वगैरह पता कर लेंगे, जैसा भी होगा लेस्टर से मैं पूछ लूंगा। तो जल्दी से भगाते हैं अपनी गाड़ी को और देखते हैं कितना ज़्यादा टाइम लगेगा और हम लोग कब पहुंचेंगे वहां पर। इस टाइम पर हम लोग ना पहुंच चुके हैं पेट क्लिनिक पर, जो है पलीटो में। और बाकी मेरे को नहीं पता वो कहाँ पर है, लेस्टर से मेरी बात हुई थी तो लेस्टर ने थोड़ी बहुत लोकेशन ढूंढी ऑनलाइन और कह रहा है कि वो पलीटो में है। तो हम पूरे आधे घंटे बाद पलीटो में पहुंच तो गए हैं और बाकी ट्रैफिक वगैरह बहुत ज़्यादा था, तब जा करके अपने को टाइम लग गया है। और बाकी लेस्टर मेरे को लग रहा था ना कि ठोक ठोक देगा आते हुए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेस्टर ने गाड़ी को बहुत ज़्यादा आराम से चलाया, कुछ ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा आराम से चला लिया है। और हम लोग पहुंच गए हैं पेट क्लिनिक पर। तो ठीक है, मैं इसको लेकर के उतरता हूं और लेस्टर तू भी मेरे साथ ही चल, वैसे गाड़ी में बैठ करके तो क्या ही करेगा, इसको लेकर के उतरते हैं। चलो यार हम लोग फाइनली पेट शॉप तक पहुंच गए हैं और मैंने इसको गोद में उठा लिया है। और बाकी ना ये बहुत ज़्यादा एक्टिव रहा करता था फीवर होने से पहले, जब से इसको फीवर हुआ है तब से ना खाता है ना कुछ भी पीता है। और अब हम लोग क्लिनिक तो पहुंच गए हैं, बाकी अब तो ना पता नहीं कितना टाइम लगेगा। और इस टाइम पर पूरे 1 बज रहे हैं दोपहर के, आप देख ही रहे होगे। और ये एक मिनट, ये मेरे को लगा कि सांप है कोई, लेकिन नहीं, ये स्नेक नहीं है, ये कोई कैट है। और ये यहाँ पर एक डॉग है और ये लोग बिल्कुल भी फाइट नहीं कर रहे हैं। देखो यार, मैं भी जब अपने डॉग को लेकर के जाता हूँ ना कोई भी हॉस्पिटल पर, वहाँ पर जितने भी डॉग्स होते हैं आपस में बिल्कुल भी फाइट नहीं करते हैं, क्योंकि पता नहीं इनको शायद से आपस में पहले ही पता होता है कि हम लोग बीमार हैं तो हम लोग फाइट बिल्कुल भी नहीं करेंगे, पता नहीं क्या सीन होता है, ऐसा ही कुछ होता होगा। तो चलो एक बार ना इन मैम से पूछते हैं, और अभी तो ये सर बातचीत कर रहे हैं तो इनकी बारी होने देते हैं पहले। मेरी उन मैम से बात हो गई है, वो कह रहे हैं कि अभी ना सर 10 से 15 मिनट लगेंगे क्योंकि पेशेंट बहुत ज़्यादा है, आज तो ना बहुत ज़्यादा डॉग्स भी आए हुए हैं। और यहाँ पर देख रहे हो इसको क्या हो गया, ये तो अभी तक तो खेल रहा था और अचानक से ये बेहोश ही हो गया है। और ये लोग देख रहे हो यहाँ पर वेट कर रहे हैं। तो ठीक है, अब जल्दी से हम लोग चलते हैं। और बाकी ना लेस्टर को मैंने यहाँ पर खड़ा कर दिया और मैंने बोला कि इनको फाइट मत करने देना, कहीं पता चले आपस में यहीं पर लड़ने लग जाएं। और एक यहाँ पर ट्रीटमेंट रूम है, तो एक बार इसके अंदर चल करके देखते हैं कि चल क्या रहा है वैसे।
ओ ठीक है यार, यहाँ पर एक कैट का ट्रीटमेंट चल रहा है। और मैं आपको बता दूं ये एक पेट शॉप है, मतलब कैट एंड डॉग्स दोनों यहाँ पर ट्रीटमेंट वगैरह करवा सकते हैं। अब जल्दी से ना इस वाले ट्रीटमेंट रूम में चलते हैं। और यहाँ पर एक मैम है जो मेडिसिन वगैरह देख रही हैं। तो ये ट्रीटमेंट रूम खाली है, तो डॉक्टर यहाँ पर बहुत ज़्यादा, ऐसा नहीं है कि डॉक्टर बस एक ही है। और ये ऑफिस है, ऑफिस में तो कोई भी नहीं होगा जहाँ तक मेरे को लग रहा है, लेकिन नहीं, इधर ऑफिस में कोई भी नहीं है। और एक यहाँ पर प्ले रूम है और रिकवरी रूम यहाँ पर ठीक है यार, रिकवरी रूम ये है जहाँ पर डॉग्स वगैरह आराम से ना अपना सो सकते हैं, खा सकते हैं, खेल सकते हैं। ये एक तरह से पेट केयर है, मतलब यार शॉप भी है। और जिसको 10-15 दिन के लिए वेकेशंस पर जाना है या तो कहीं घूमने फिरने जाना है, वो अपने डॉग्स और कैट यहाँ पर ले आकर के रख सकते हैं। और ये ट्रेंड भी करते हैं आपस में, ये लोग लड़ते भी बिल्कुल भी नहीं है। और जैसे यहाँ पर ही देख लो, इस डॉक्टर के साथ ये डॉग खेलने में लगा हुआ है। तो ठीक है, अब मैं जब यहाँ पर आ रहा था उस टाइम ना मैंने एक एक्सरे रूम भी देखा था, तो जल्दी से ना थोड़ा सा वहाँ पर चलते हैं। और शायद से परमिशन वहाँ पर नहीं होगी, अगर कोई भी नहीं हुआ तो हम लोग चलने वाले हैं। नहीं यार, आगे की साइड देख रहे हो एक डॉग टेबल के ऊपर लेटा, मतलब एक बेड के ऊपर लेटा हुआ है, वहां पर उसका ट्रीटमेंट चल रहा है। और ये राइट साइड में देख रहे हो उसके एक्सरेज वगैरह हो रहे हैं। तो चलो छोड़ो, बाकी पीछे की साइड तो हम लोग नहीं जाएंगे, पता नहीं वो पीछे की साइड क्या है। तो अब जल्दी से ना चलते हैं, अब तो 10-15 मिनट हो ही गए होंगे, हम लोग यहाँ पर घूम रहे हैं बहुत ज़्यादा। तो यार ऐसा लग रहा है मैं हॉस्पिटल में नहीं हूँ, किसी पार्क में घूमने के लिए आया हूँ। तो ठीक है मैम, अब डॉक्टर से एक बार कॉल करके कंफर्म कर लो कि अब हम जा सकते हैं कि नहीं जा सकते। चलो गाइस, इधर से ना अब जल्दी से हम लोग चलते हैं। अपने को अभी अभी अंदर से बुलावा आया है और अपने को अपने डॉग को लेकर के जाना होगा। ठीक है यार, जल्दी से आ जा, अपने को निकलना है सीधा, तेरे को डॉक्टर के पास लेकर के चलूँ। और लेस्टर यार तू यहाँ पर रह, बाकी तेरी मर्जी है, तेरे को आना है तो आ सकता है। वैसे आ ही जा, कहीं यहाँ पर किसी के डॉग को ही हैक करके पता नहीं क्या कुछ कर दे। और अपने को इस वाले ट्रीटमेंट रूम में जाना था और हम लोग पहुँच गए हैं। और बाकी ये है वो डॉक्टर जिससे अपने को बात करनी है, एक बार ना इनसे बातचीत करते हैं। ठीक है यार, हम अब आधे घंटे के बाद यहाँ पर आए हैं और इन्होंने ना अपने डॉग को 2 या 3 इंजेक्शंस वगैरह लगवा दिए हैं। और ये कह रहे हैं नॉर्मल सा फीवर था, ये आज शाम तक सही हो जाएगा। और इन्होंने ना इसको पता नहीं क्या खाने के लिए कुछ दिया है और इसने थोड़ा बहुत खा लिया है। पहले भाई साहब बिल्कुल भी नहीं खा रहा था और इस टाइम पर अब ठीक है यार, खाने लग गया है। अब जल्दी से ना हम लोग चलते हैं। और बाकी लेस्टर के हाथ में किट है पूरी जो उसकी मेडिसिन है, तो ये देख रहे हो 2 दिन की मेडिसिन है बस। और देखो इतना बड़ा बॉक्स है। अब जल्दी से ना हम लोग भी चलते हैं सीधा अपने घर पर। और बाकी ना हम लोग इनको घुमाने बाहर की साइड नहीं लेकर के जाते हैं, तब ये लोग ना घर में बैठे बैठे बीमार हो जाते हैं। और उसको तो ले यार लेस्टर, वो कहाँ रह गया यार भाई पता नहीं। पहले ओ नहीं, पीछे पीछे आ चुका है, मेरे को लगा कि कहीं और ही रह गया है। तो जल्दी से ना गाड़ी को मैं ना रिवर्स करता हूँ। अरे यार एक तो ना इतनी ज़्यादा स्लो तरीके से चलता है ना, रुक जा भाई, मेरे को ना पहले गाड़ी को रिवर्स करके सही तरीके से पार्क करने दे। और मैं ना गाड़ी को आगे की साइड ले आ करके यहाँ पर कर देता हूँ पार्क। और ठीक है यार, अब जल्दी से आकर के तुम लोग बैठ सकते हो। और एक मिनट, भाई भाई ट्रक रोक कर एक मिनट, भाई तू पागल है क्या, एक मिनट दिख नहीं रहा तेरे को डॉग आ रहा है अभी, बहुत ज्यादा गंदा पीटा होता मैंने इसको अगर इसने कुछ भी इसको करा होता। चलो गाइस इस टाइम पर वो तो गाड़ी में बैठ चुका है और लेस्टर भी इस टाइम पर ना बॉक्स को लेकर के बैठ चुका है। और यहाँ पर इस डॉग को देखो बहुत ज़्यादा भौंक रहा है। और पलीटो में अचानक से मौसम ख़राब होना शुरू हो चुका है। अभी जब हम लोग आए थे तो दोपहर हो रही थी, उस टाइम पर बहुत ज़्यादा धूप भी थी, लेकिन इस टाइम पर देख रहे हो मौसम कितना ज़्यादा सही हो गया, मतलब ठंडा सा मौसम हो गया है, देख करके बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। और अब जल्दी से ना हम लोग इस वाले हाईवे से चलेंगे क्योंकि लास्ट टाइम हम लोग वहाँ से आए थे तो ट्रैफिक वहाँ बहुत ज़्यादा था। तो अपनी बूढ़ो गाड़ी को थोड़ा बहुत आराम से मैं ना चलाने वाला हूँ। और देखो गाइस ये पीछे की साइड ना एक्टिव हो चुका है पूरा। जब हम लोग इसको लेकर के आए थे उस टाइम तो बहुत ज़्यादा साइलेंट सा ही हुआ पड़ा था, अब देख करके इसको ठीक लग रहा है। भाई जब ये बीमार था तो मैं बहुत ज़्यादा दुखी था, लेकिन अब तो बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। तो जल्दी से ना अपनी गाड़ी को हम लोग भगाते हैं। और यहाँ एक रेस्टोरेंट आ चुका है। छोड़ो यार क्या ही खाएं लेस्टर, अगर मैं बोलूँगा ना खाना है तो कहेगा हाँ अभी अभी खाना है और घर पर भी लेकर के जाना है, ये तो ऐसा बोलने लग जाएगा। तो क्या ही पैसा इसके ऊपर खर्चूं। तो जल्दी से गाड़ी भगाते हैं, चलते हैं सीधा अपने घर पर। ठीक है गाइस यार इस टाइम पर ना मैं अपनी गाड़ी को लेकर के पहुंच चुका हूं वापस से अपने घर पर। और बाकी आज ना मैंने बहुत ज़्यादा आराम से बूढ़ो गाड़ी को ड्राइव कर रहा है। देखो एक तो ना मैं बहुत ज़्यादा स्पीड में ड्राइव करता हूँ जिस करके गाड़ी मेरे आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है हाथ से। तो आपको पता है कुछ हैवी ड्राइवर आ जाता अंदर तो इधर उधर ठुक ठका जाती है। तो इस टाइम पर ना मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश करी है कि मैं इसको बिल्कुल भी स्क्रैच ना लगाऊं, और स्क्रैच वगैरह तो इसके ऊपर बिल्कुल भी नहीं पड़े हैं। और मेरे को मेरा वो दिखाई दे रहा, ओ भाई इसी को तो ढूंढ रहा था और ये यहाँ पर है। तो जल्दी से ना मैं गाड़ी से उतरता हूँ, लेस्टर तो उसको अंदर की साइड ले जा और इससे चल करके ना बातचीत करते हैं। और देखो यार जो ट्रक है वो इसका है और ये कोई जान पहचान का है फ्रैंकलिन के और लमार के, उन्होंने अपने घर भेजा हुआ है। मतलब ट्रक इसका भी नहीं है, ये कहीं पर काम करता है वहां से ट्रक लेकर के आया, ट्रक एंड ट्रेलर। तो अपने को गाड़ियां सेल करनी है तो गाइस इसको हमने अपने घर पर ही रोका हुआ है। अभी मैंने इसको पैसे भी दिए हैं जो भी इसके एक बनते थे आज के, तो इसने अपने को ट्रक एंड ट्रेलर दिया है। और देख रहे हो गाइस ये यहाँ पर खेलना शुरू हो चुका है। तो ठीक है एक काम करते हैं, लेस्टर से बातचीत करते हैं कि अब हम लोग गाड़ियों का क्या करेंगे। इस टाइम पर मेरी लेस्टर से बात हो गई है ना, इसको कुछ समझ आ रहा है ना मेरे को कुछ समझ आ रहा है। देख रहे हो गाइस ये कह रहा है कि यार मेरे को तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि हम लोग गाड़ियों को सेल कहाँ पर करें। और बाकी मैंने बैनी का नाम लिया तो ये कह रहा है कि देख उसके ऊपर भरोसा कर भी सकते हैं नहीं भी कर सकते हैं। और इस टाइम पर मैंने इसको बोला है कि सिमियोन के पास चलें क्या, और इसका रिएक्शन देखते हैं क्योंकि ठीक है यार ये कह रहा है एक बार सिमियोन के पास चल पड़ते हैं, आ जा जल्दी से तू मेरे साथ। और मैंने बोला कि ठीक है यार अपने डॉगी को तू संभालेगा जो भी ट्रक का मालिक है, जो भी यार जो काम करता है ना। अब हम लोग ट्रक लेकर के चलेंगे सीधा सिमियोन के पास। उसके शोरूम पर हम लोग बिल्कुल भी नहीं जाने वाले। और इसको किसने बुलाया है बाहर, इसको लेस्टर अंदर छोड़ करके आया यार। एक तो ना आज इसको मैंने घुमा दिया है और ये डेली सोच रहा है कि मैं साथ ही जाऊं हर एक काम में। मैं सोच रहा हूँ इसको एक गन पकड़ा देते हैं, ये भी बंदे 4-5 जा करके मार ही लेगा। इसको जल्दी से लेस्टर अंदर ले जा। और बाकी ना अपने ट्रक को थोड़ा बहुत आगे की साइड कर लेते हैं। वो हट गया ना साइड, हाँ अब ठीक है। और उसको छोड़ करके ना जल्दी से बाहर आ जा। सिमियोन को मैंने बीच पर बुलाया है, मतलब वहीं कहीं एक लोकेशन पर आ जाएगा वो। और वो बोल रहा है कि क्या काम है, तुम लोग मेरे को मारोगे तो नहीं ना। मैंने बोला नहीं सिमियोन, तू हमारा पुराना फ्रेंड है, तो हम लोग तेरे को कैसे सोच सकते हैं मारने की, बस हमें कुछ बात करनी है बिजनेस के रिलेटेड। ये दोनों गाड़ियां तो खरीद सकता है, किस पेमेंट में खरीद सकता है तो वो सारा बता दे, अपनी तो दोस्तों वाली ही बातचीत है। अब देखते हैं गाइस सिमियोन कितने पैसों में इनको खरीदने वाला है। और ट्रक तो स्लो चलने वाला है, तो ना अपने को भी ट्रक को लेकर के टाइम लग जाएगा पहुंचने में। अगर ट्रैफिक हो गया तो सोच रहे हो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, 4 से 5 घंटे लग सकते हैं। ठीक है यार, इस टाइम पर लेस्टर भी आ चुका है। अब हम लोग भी यहाँ से निकल चुके हैं। जा करके बस अपने को सिमियोन से ना एक बात करनी है बिजनेस की, कि देख ये दोनों गाड़ियाँ हमारी सेल करवा दे या तू ही खरीद ले, बता कितने पैसे हमें देगा। जितने भी वो अपने को पैसे देगा उतने में हम लोग इसको सेल कर देंगे। और बीच कुछ ज़्यादा दूर नहीं है, बीच क्लोज है और ट्रैफिक ना हो, बाकी तो सब कुछ सही है। और हम लोग ना यार थोड़ा सा रॉन्ग साइड पे लेकर के जा रहे हैं, सॉरी सर माफ़ करना। और मैं यार बात करते करते ना कुछ ज़्यादा ही भूल जाता हूँ, तो अपने को अपने ट्रक को यहाँ से राइट की साइड मोड़ना पड़ेगा। अरे एक मिनट सर, दो गाड़ियाँ जा रही हैं, तेरे को दिख नहीं रहा क्या? दोनों lamborghini है और अपनी गाड़ी को बीच में ट्रक के बीच में फंसाने में लगा हुआ है। जैसे उसकी भी गाड़ी लोड करा करके सेल कराया हूँ जाके। और थोड़ा जल्दी चल लो, अभी मैं टक्कर नहीं मारनी चाह रही था और टक्कर लगी गई है। यहाँ पर अब निकलते हैं अपने ट्रक को लेकर के, टक्कर तो लगी गई है। बाकी वो बंदा ना इनका एक्सीडेंट अलग ही हो गया। और मैं कह रहा था जिसका ये ट्रक है जो जॉब से लेकर के आया है वो हो गया ही बोलेगा मेरे को बहुत ज़्यादा, क्योंकि ना ये ट्रक उसकी एक जिम्मेवारी है, अपने हाथ में है, तो अपने को ना रिपेयर वगैरह अगर करवाना पड़ा तो करवा देंगे। बाकी अभी तो कुछ ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है। भगाते हैं ट्रक को, चलते हैं सीधा सिमियोन की लोकेशन पर। ओके तो गाइस इस टाइम पर मैं अपने ट्रक को लेकर के बताई हुई सिमियोन की लोकेशन पर पहुंच चुका हूँ। लोकेशन का नाम है पैसिफिक ब्लफ। उसने ही यार सेलेक्ट करी है, पता नहीं उसके दिमाग में क्या आया। देखो यार आपको सिंपल सी बात बताऊं, वो पहले अपना दुश्मन था, उसने यार अपने से फाइट शुरू करी थी और उसने ही शायद से अपने को गैंगस्टर वगैरह बनवाया, क्योंकि यार हम लोग जितना उससे लड़े थे वो ही अपना मेन दुश्मन था। उसके बाद यार हम लोग उसको बिल्कुल भूल गए। अगर आप लोग पुरानी वीडियोस देखी होंगी आपने तो आपको सब कुछ स्टोरी पता ही होगी। तो आज हमने इसको कॉल करा इतने टाइम के बाद, तो वो थोड़ा सा पैनिक हो गया और वो बोल रहा था कि ऐसी मेरे से क्या गलती हो गई, तुमने मेरे को कॉल कर लिया। वो बोल रहा था कि तुम लोग मेरे को मारने वाले हो गए। तो मैंने बोला नहीं यार, हम लोग बस बिजनेस की बात करेंगे और ना मैं चालाकी करूँगा ना तू करेगा। वो कह रहा है कि ठीक है मेरे को मंजूर है और बाकी मेरे को पीछे की साइड जाना है। उसने अपने को टेनिस कोर्ट में बुलाया है। हाँ यार ये एक तरह से कैसे मैं बताऊं, होटल है ये बहुत ज़्यादा तगड़ा, जैसे एक diamond casino है बिल्कुल, ये यहाँ पर भी एक पार्टी होती है, ये भी एक तरह का होटल है।
Time was, a brother used to know who to trust around here. Not no more. Whatever, dude.
तो अब जल्दी से ना यार, मेरे को एंट्रेंस और एग्जिट का तो यहाँ का कुछ ज़्यादा खास मालूम नहीं है, मैं शायद से गलत आ गया हूँ, अपने को यहाँ से ही जाना पड़ेगा।
Greetings.
अब जल्दी से ना चलते हैं सिमियोन के पास। और देखो गाइस रात का टाइम यहाँ पर बहुत ज़्यादा लाइट्स होती हैं और यहाँ पर ना डेली रात के टाइम पार्टीज़ वगैरह तो नॉर्मल बात है होती रहती हैं। तो मेरे को जाना किस रास्ते से है, शायद से इस वाली गली से निकलना होगा। लेस्टर को मैं पीछे की साइड ही रोक करके आया हूँ क्योंकि मैं नहीं चाह रहा कि वो लेस्टर को देख करके डर जाए। और टेनिस कोर्ट तो हम लोग पहुँच गए हैं, लेकिन ये बास्केटबॉल वाला ग्राउंड है और ये रहा है टेनिस कोर्ट। ठीक है गाइस, अब जल्दी से ना चलते हैं। और सिमियोन वो रहा सामने की साइड, और मेरे को पता गाइस वो अपने से डरा हुआ होगा, तो जस्ट उसके पास हम लोग जा करके बातचीत करेंगे। और मेरे को सिमियोन के ऊपर कुछ ज़्यादा भरोसा तो नहीं है और मेरे को इसकी एक एक आदत पता है। देखो गाइस इस टाइम पर मेरी बात तो हो चुकी है सिमियोन से, तो ये कह रहा है देख यार मेरा काम वैसे ही बहुत ज़्यादा कम चल रहा है, तो मेरे पास इतना बजट नहीं है कि मैं तेरी दोनों लैम्बोर्गिनिया को परचेज कर लूँगा। मैंने बोला आज हमारी गाड़ियाँ देख ले, कह रहा है कि नहीं मेरे को नहीं देखनी। तो मैंने बोला है कि जो तू बंदा लेकर के आया वो तो मरने वाला है। और देखो गाइस अब मेरे को नहीं पता कि इसने मेरे ऊपर भरोसा क्यों नहीं करा है। और देख यार सिमियोन, मैं तेरे को अभी भी समझा रहा हूँ, ये जो तेरी घटिया सी चाल थी इससे कुछ भी नहीं हुआ है। और डर के मारे आंखों से आंख नहीं मिला रहा है, ये देख रहे हो डर चुका है पूरा। और भाग जा जल्दी से, नहीं तो बहुत ज़्यादा गंदे वाला पीटूंगा तेरे को। हाँ लेस्टर को देख करके इसने हाथ खड़े कर दिए हैं। और देखो गाइस जो आपको मैंने बोला था ना, यहाँ पर वही सीन हुआ। लेस्टर से बहुत ज़्यादा डरता है। मैं इसको समझा रहा था ना कि कोई भी चालाकी नहीं करनी है, और यहाँ पर ये सोच रहा था कि हम वही पुराने वाले माइकल हैं। एक बंदे को खड़ा रखा था, अगर हम लोग इसको कुछ बोलते तो ये अपनी गेम बजवा देता। तो लेस्टर अरे बच्चा आने देना, बच्चा है वो कुछ भी नहीं करेगा। अब जल्दी से चलते हैं। सिमियोन के पास तो इतना बजट नहीं है कि वो अपनी गाड़ियों को परचेज कर सके। अब अपने पास गाइस लास्ट ऑप्शन वही है, अपने को जाना पड़ेगा बैनी के पास, और इससे अलावा और कोई भी अपने पास ऑप्शन नहीं है। शायद से बैनी किसी के पास सेल करवा देगा या तो कुछ करवा देगा। सबसे पहले मैं उस बंदे को देख लूँ क्या? छोड़ो गाइस उसकी डेड बॉडी किसको देखनी है, अब हमने उसको मार दिया ना, पता नहीं कितने पैसों में आया होगा सिमियोन के पास, और सिमियोन ने उसको मरवा ही दिया। चलो गाइस इस टाइम पर मैं अपने ट्रक में तो बैठ चुका हूँ, और यहाँ पर ना अभी अभी मेरी नज़र पड़ी है राइट साइड में आपको एक ब्लू कलर की ऑडी R8 दिख रही होगी जो बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है। तो जल्दी से यहाँ से चलते हैं सीधा आगे की साइड, और अपने को ना बैनी के पास ही जाना पड़ेगा क्योंकि लास्ट ऑप्शन अपना वही है। उसके अलावा मेरे को तो नहीं लग रहा कि कोई ये काम करवा भी सकता अपना। अपने को पैसे की भी ज़रूरत है और गाड़ियाँ भी अपने वेस्ट खड़ी हैं। तो ठीक है यार, मैं इनका आस्किंग प्राइस 15 से 20 मिलियन डॉलर मांग सकता हूँ दोनों का टोटल। अब भगाते हैं अपने ट्रक को, सीधा चलते हैं बैनी के शोरूम पर। चलो गाइस यार इस टाइम पर मैं अपने ट्रक को लेकर के पहुंच चुका हूं सीधा बैनी के शोरूम पर। और हाँ यार बैनी को मैंने अभी कॉल तो नहीं करा है, और मैं ना उसके पास डायरेक्ट जा करके देखना चाहता हूँ कि वो इस टाइम पर क्या कर रहा है, कहीं अपने खिलाफ कुछ प्लान वगैरह तो नहीं बना रहा। मजाक कर रहा हूँ वैसे, मेरे को पता है बैनी अब सुधर चुका है, अब ऐसा कुछ भी वो नहीं करेगा। एक मिनट यार, अपना ट्रक बाद में ले आना, पहले मेरे को अपना ट्रक लेकर के जाने दो। बिन बात के पता नहीं यार क्या ही मिला उसको स्क्रैचेस वगैरह डलवा करके अपने ट्रक के ऊपर। चलो गाइस अब जल्दी से मैंने अपने ट्रक को तो रोक दिया है और बैनी यहाँ पर किसी कस्टमर को गाड़ी वगैरह दिखा रहा है, तो ठीक है अभी थोड़ा सा शायद से बिजी लगता है। और लेस्टर एक काम कर, जल्दी से ना हम लोग थोड़ा साइड चलते हैं, चीफ वगैरह से बातचीत कर लेते हैं, और तो क्या ही है। ये देख रहे हो गाइस गाड़ी यहाँ पर मॉडिफाई हो रही है और कितनी ज़्यादा बढ़िया लग रही है। कलर वगैरह ये पूरा इसको शाइन वगैरह करें तो ठीक लग रही है यार दिखने में। बाकी देखते हैं कितना ज़्यादा टाइम लगेगा बैनी को अपने डीलरों से बात करने में। चलो गाइस इस टाइम पर बैनी से अपनी पूरी बात हो गई है। ये कह रहा देख माइकल तेरे को रेंज रोवर लेनी है, अमेंडा को देनी है, मेरे को मालूम है, लेकिन ये दोनों गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा महंगी है, इतनी आसानी से नहीं बिकने वाली हैं। और अभी यार ये कोई बंदा आया था, वो ये गाड़ी लेकर के जा चुका है, कह रहा है कि अगर तू आधे घंटे पहले आया होता मैं ये गाड़ियाँ उसको ही सेल करवा देता। तो ठीक है इस टाइम पर ना बैनी ने चीफ को बोल दिया है कि इन दोनों गाड़ियों को नीचे के साइड उतार ले और नीचे ले जाकर के बेसमेंट में ये लोग इनको खड़ा देंगे। और कह रहा है कि जो भी इसमें कमी पेशी है वो हम लोग इसको रिपेयर करेंगे, थोड़ा बहुत इसका कलर चेंज करेंगे ताकि हम लोग इससे अच्छा खासा प्रॉफिट ले पाएँ। और यहाँ पर वो अपना काम करने लग चुका है और इसको ना रैंप वगैरह भी इन्होंने लगवा दिया है और बाहर नहीं कुदा करके लेकर के जाने गाड़ी को, इससे अच्छा ट्रक आगे कर लेता। और ठीक है चीफ ने इस टाइम पर गाड़ी को उतारना शुरू कर दिया है ट्रक के ऊपर से। और कितनी प्रॉपर थोड़ा बहुत स्क्रैच अगर डाला तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बैनी अपने को बोल रहा है कि ये खुद इसको रिपेयर वगैरह करवा देगा। तो ठीक है इसने एक गाड़ी को तो उतार लिया है। और यहाँ पर वैसे लुक तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है सीएन की, लेकिन घर पर ऐसी वेस्ट रहती थी तो मैं कुछ ज़्यादा अभी इसको नहीं चलाया करता था। अब अपने पास चैलेंजर है जिसका आज हम लोग कलर भी पूरा चेंज कर देंगे। मैंने अभी बैनी को नहीं बताया, हम लोग यहाँ से नहीं करेंगे, पुलिस स्टेशन है एक, उसके सामने एक शॉप है, हम लोग वहाँ से करवा लेंगे। तो ठीक है सीएन को इन्होंने उतार दिया है। अब जल्दी से ना गाइस तुम इसको भी उतार दो और मेरे को यहाँ से निकलना होगा, क्योंकि अपने को ये ट्रक एंड ट्रेलर उस बंदे को ले जा करके देना होगा, क्योंकि ना वो ना लेस्टर को कब से फ़ोन करने में लगा हुआ है। लेस्टर यार कह रहा है कि माइकल अपने को थोड़ा बहुत जल्दी करना पड़ेगा, और मेरे को लग रहा है इसने गाड़ी को फंसा लिया है, कुछ ऐसा नहीं लग रहा। ठीक है गाइस यहाँ पर मेरे को वैसे ही वहम हो रहा था और उसने ना lamborghini को उतार लिया है। और वैसे लुक तो इसकी भी बहुत ज़्यादा सही है, लेकिन ये यार वही बात है ना, इसे हम लोग सेल कर देंगे और अपने को पैसा मिलेगा जिससे हम लोग अमेंडा की रेंज रोवर ले करके दे सकते हैं। और एक बार ना नीचे की साइड में खुद सियान को लेकर के चलता हूँ और अपने हाथों से खड़ाते हैं। वैसे बैनी के ऊपर ज़्यादा भरोसा भी नहीं है, लेकिन क्या ही कर सकते हैं।
ऐसे काम में बैनी ही याद आ जाता है। अब जल्दी से ना नीचे की साइड लेकर के चलता हूँ मैं अपनी गाड़ी को, और नीचे की साइड ही खड़ा देते हैं, यहाँ खड़ा देता हूँ मैं इसको, नीचे की साइड तो लेकर के पहुँच गया हूँ। तो ठीक है यार, अब जल्दी से ना इसको रिपेयर वगैरह कर देना। ओके तो गाइस मैंने इन दोनों गाड़ियों को यहाँ पर खड़ा दिया है और चीफ कह रहा है कि ठीक है अब इनको हम लोग रिपेयर करेंगे और बाकी कोई भी कस्टमर मिलता है हम लोग इनको वहाँ पर सेल कर देंगे और जो भी प्रॉफिट होगा वो 90% तेरे को देगा बैनी और 10% तो खुद कमाएगा। हाँ यार वो बेचेगा तो कमाएगा भी और एक तरह से वो पार्टनर भी तो है अपना। ठीक है, अब जल्दी से हम लोग यहाँ से चलते हैं और लेस्टर यार अब निकलते हैं, ये ट्रक एंड ट्रेलर जिसका है ना उसको देने चलते हैं। वो ना अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा बोल रहा होगा। और रैम को हटाओगे कि ट्रक को मैं आगे कर, हाँ ट्रक को जस्ट आगे करना था, रैम तो वहाँ पर फिक्स है। अब जल्दी से ना यहाँ पर ना इस बड़े से ट्रक को मेरे को रिवर्स वगैरह करना पड़ेगा जिसमें हालत पतली हो जाने वाली है। ठीक है गाइस, इस टाइम पर इस ट्रक को निकालना बाहर बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि ट्रैफिक ना बहुत ज़्यादा है और जल्दी बैक ट्रक में अपने को निकलना है यहाँ से। और देखो गाइस आपको ट्रैफिक तो यहाँ से बहुत ज़्यादा ही दिख रहा होगा। और पहले ना इन मैम को यहाँ से जाने देते हैं। देख रही है ट्रक आ रहा है लेकिन तब भी लगी हुई है धक्के से आराम से चलने में। और बैनी ने यहाँ पर ना थोड़ी बहुत रोकने की तो ट्राई करी है लेकिन कुछ ज़्यादा खास फर्क नहीं पड़ा क्योंकि मेरे को लग रहा है कि टक्कर हो कर ही रहेगी यहाँ पर। मैं पूरी ट्राई करूँगा टक्कर, अरे यार अब तो हो ही जाने दो यार, जब टक्कर लग चुकी है तो पूरी स्क्रैचेज वगैरह लग जाएंगे और रिपेयर वाला मास्टर सामने खड़ा है वो खुद ही रिपेयर कर देगा। अब जल्दी से ना गाइस अपने ट्रक को मैं भगा करके चलता हूँ सीधा अपने घर पर। चलो यार इस टाइम पर ना मैं अपने ट्रक को लेकर के पहुंच गया हूँ सीधा घर पे। और ये ट्रक ना सही में बहुत ज़्यादा खराब है, आते आते इतनी ज़्यादा टक्कर लगी है। मैं वूडो गाड़ी को ड्राइव कर रहा था तो बहुत ज़्यादा मैंने स्मूथ तरीके से वूडो गाड़ी को ड्राइव कर लिया था। अब जल्दी से हम लोग ना यहाँ पर अपने ट्रक को पार्क करते हैं और सामने की साइड ये वही वाला डॉग है ना, ये फिर से इधर लेस्टर का वेट कर रहा है क्या? आजा लेस्टर भाई, वो फिर से तेरे पीछे पड़ जाएगा। और स्नाइपर मेरे पास है, अभी मैं बजा सकता हूँ उस बंदे को। और लेस्टर देख करके कुछ घबरा गया था, लेकिन एक मिनट ये क्या हो रहा है मेरे घर में? सामने से कुछ धुआं निकल रहा है और लेफ्ट साइड में मेरा कैमरा खराब हो चुका है जो इस टाइम पर बहुत ज़्यादा चिंगारी फेंक रहा है। ये कैसे हो गया? बारिश वगैरह भी नहीं पड़ी है जिससे कुछ हुआ हो। लेकिन एक मिनट, यहाँ पर मेरे को याद है मैं 3 गाड़ियां खड़ा करके गया था अपने, और ये हेलीकॉप्टर यहाँ पर क्या कर रहा है घर पे खड़ा हुआ। और ये देख रहे हो पूरा बेकार हुआ पड़ा हेलीकॉप्टर, मतलब डर्ट वगैरह भी है, जमीन ही उखाड़ दिया हेलीकॉप्टर ने गिर करके। ये हुआ क्या है? अपनी तीनों गाड़ियां इस टाइम पर बिल्कुल भी डैमेज नहीं है और इसके ऊपर तो एक पोल गिर चुका है। यहाँ स्क्रैच वगैरह इसको नहीं पड़े हैं।
यार हुआ क्या है ये पता नहीं, एक्सीडेंट हुआ है, हेलीकॉप्टर गिर गया अपने घर पे, मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है। एयरपोर्ट है क्या ये, यहाँ पर सब लोग आकर के लैंड कर जाएंगे। और मेन वो ड्राइवर कहाँ पर है, मेरे को उसको ढूंढना पड़ेगा। लेस्टर यार उसको घर के ना साइड में ढूंढ, कहीं वो देख करके बेहोश ही ना हो गया हो। यहाँ पर भी नहीं है वो, थोड़ा पीछे की साइड चलते हैं, शायद से पीछे की साइड होगा। अब चल एक मिनट यार ये यहाँ पर गिरा हुआ है, इसको किसने मार के यहाँ पर गिरा दिया है बिल्कुल स्टेयर्स के ऊपर। पक्का कोई गड़बड़ है यार, ये मर गया शायद से। शुक्र है गाइस ये यहाँ पर जिंदा, ये मरा बिल्कुल भी नहीं है, ये बेहोश हो गया था, मेरे को तो लगा था कि ये मर गया। और लेस्टर भी यहाँ पर आ चुका है और देख रहे हो गाइस ये बंदा कह रहा है कि ऐसा कुछ हुआ था, 4 से 5 बंदे गेट से एंटर हुए, दोनों गेट से दो-दो बंदे करके, और एक बंदा हेलीकॉप्टर में आया जिसने बहुत ज़्यादा जोरों से गोली चलाई और ये डर के मारे बाहर लेटा हुआ था आराम से। और इसने पहले अपने डॉगी को उठाया और फिर ये वापस घर के अंदर घुस गया। और डॉगी को इसने पता नहीं उधर ही कहीं रूम में रख रखा है, वो कह रहा है कि वो सोया हुआ होगा, वो तो ठीक है, तो चलो ठीक है गाइस। और ये कह रहा है कि ऐसा है कि वो बंदे शायद से तेरे को ही मारने आए थे, वो लेस्टर और माइकल चिल्ला रहे थे। एक तो मेरे को ये समझ नहीं आ रहा है कि उनको घर के बारे में कैसे पता चला और ऊपर से वो कौन थे ये तो नहीं पता, लेकिन एक हेलीकॉप्टर अपने गार्डन में गिरा हुआ है, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक चीज़ है। अब इसको भी यार हटवाना पड़ेगा, तो ना एक काम करते हैं, अगर इसकी हिम्मत है चलने की तो ये ना हेलीकॉप्टर को अपने ट्रक के ऊपर लोड करवा करके ले जाएगा। और अगर तेरे को कल जाना है तो तू कल जा सकता है अपने घर से। देखो यार ये यहाँ पर ना बिल्कुल भी नहीं रुका, ये कह रहा है कि देखो मेरे को ना तुम कुछ बढ़िया बंदे नहीं लग रहे हो, मेरे को तो लमार मेरा क्लासमेट है तो मेरी उससे बात हुई थी तो मैं आ गया था। और ये कह रहा है कि देखो मैं तुम्हारा हेलीकॉप्टर जो भी ये क्रैश है मैं उसको ले जाऊंगा यहाँ से, लेकिन मैं ना पुलिस के पास जाऊंगा ना कहीं भी जाऊंगा, मैं उसको स्क्रैप में ले जा करके फेंक दूंगा और जो भी पैसा होगा वो मैं रखूंगा। तो हमने बोला ठीक है, हमें तो उस कबाड़ का कुछ भी नहीं चाहिए, तो तू आराम से उसको रख सकता है। अब जल्दी से ना स्विमिंग पूल में चलते हैं। और मेरे दिमाग पे बहुत ज़्यादा बड़े वाली टेंशन आ चुकी है, मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता गाइस अपने घर पर किसने अटैक करा। और वो कुछ 10 से 15 लोग इसने बताया अपने को, वो आए थे हेलीकॉप्टर में, टोटल 10 लोग थे, मतलब टोटल आए थे और 5 घर में घुसे थे, 5 थे हेलीकॉप्टर में, ऐसा कुछ सीन था। लेकिन लेस्टर और मेरे लिए आए थे, ये नहीं पता कि वो कौन से दुश्मन है मेरे, और मेरा तो शक पता नहीं यार किसका नाम लो, सब पे ही जा रहा है जितने भी अपने दुश्मन है। अब जल्दी से ना बाहर की साइड चलते हैं, कपड़े वगैरह चेंज करते हैं और देखते हैं वो कितना टाइम लगाएगा उस हेलीकॉप्टर को उठा करके लेकर के जाने में। चलो गाइस एक बार ना उस ट्रक को देख लेते हैं। वो बंदा ना हेलीकॉप्टर के स्क्रैप को लेकर के यहाँ से जा रहा है, पूरे 2 घंटे हो गए हैं भाई। और यहाँ पर अब जा करके लेस्टर ने पता नहीं कैसे उसको लोड करवाया है। और देखो यार वो जो ट्रक है वो जा रहा है सीधा हेलीकॉप्टर के साथ। अब ये बहुत ज़्यादा चिंता वाली बात है क्योंकि किसी ने अपने ऊपर अटैक करा है, वो भी हेलीकॉप्टर की हमने पूरी इन्वेस्टिगेशन कर लिया है। वो सिंपल हेलीकॉप्टर है, कुछ किसी गैंग का हेलीकॉप्टर नहीं है, मिलिट्री का हेलीकॉप्टर नहीं है, वो सिंपल हेलीकॉप्टर है। अब ये नहीं पता कि किसने अटैक करा है और लेस्टर कहाँ गया, नीचे की साइड से आते ही होगा, उससे ना बातचीत करते हैं। और मैं सोच रहा हूँ फ्रैंकलिन लमार को वापस से बुलाएं अपने घर पे और बोले कि खतरा अपने ऊपर बहुत ज़्यादा बड़े वाला है, अभी खतरा टला नहीं है क्योंकि अपने बहुत ज़्यादा दुश्मन है। गाइस एक काम करो, अगर आपको जितने भी अपने दुश्मन याद हैं तो जरूर से ना लिस्ट बना करके कमेंट सेक्शन में लिखो। एम करता हूँ 500 कमेंट्स का। देखो गाइस इस टाइम पर ना मैं निकला था बाहर की साइड अपने चैलेंजर का कलर चेंज कराने के लिए, लेकिन एक तो बारिश आ गई है, वो प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम यहाँ पर ये है, अभी अभी मेरे को मिलिट्री के कर्नल का कॉल आया था और वो अपने को मिलने के लिए बुला रहा है। अब मैंने उससे पूछा कि ऐसा क्यों है, मैं तेरे पास क्यों आऊँ और तू मेरे को मारेगा नहीं, मैं तेरे पे भरोसा कैसे करूँ। वो कह रहा है देख सिंपल सी बात है, कुछ बिजनेस के रिलेटेड बात करनी है, मैं वेपन वगैरह बिल्कुल भी नहीं लेकर के आऊँगा और तू भी मत वेपन लेकर के आ, यहाँ पर अपने पास वेपन नहीं है। और देखो लेस्टर कह रहा था तेरे साथ चलूंगा, लेकिन लेस्टर को भी उसने मना करा, मतलब कह रहा है कि मैं अकेला आऊँगा बिना किसी भी मिलिट्री के और तू भी अकेला आएगा। तो लेस्टर को मैंने बोल दिया कि ठीक है यार तू इस टाइम पर अंदर जा, और अगर मैं मर गया तो मेरी फैमिली को बता देना कि वो मिलिट्री के पास गया था और ऐसा सीन हो गया है। तो जल्दी से ना गाइस अपनी गाड़ी को लेकर के यहाँ से ना मैं चलता हूँ। और बाकी बरसात के मौसम में अपनी चैलेंजर को चलाने में कितना ज़्यादा मज़ा आ रहा है यार। अभी ना जस्ट मैं निकलने ही लगा था इसको बाहर लेकर के कलर वगैरह चेंज करवाने के लिए, क्योंकि इस कलर से मैं बोर हो चुका हूँ। ये बात नहीं है कि ये कलर बोरिंग है, ये कलर बहुत ज़्यादा सही है और मज़ा भी इसको चलाने में आता है क्योंकि ये गाड़ी बहुत ज़्यादा अलग लगती है कलर के रिलेटेड। और अब तो ना गाइस थोड़ा बहुत कलर भी चेंज कराना बनता है क्योंकि जब से चैलेंजर लिया है ये एक स्टॉक कलर है। तो जल्दी से ना पहले हम लोग मिलिट्री के कर्नल के पास चलते हैं, अगर जिंदा बचे तो जरूर से ना मैं कलर वगैरह चेंज करवा दूंगा अपनी चैलेंजर का। तो भगाता हूँ जल्दी से अपनी गाड़ी को और चलते हैं सीधा एक लोकेशन पर जो कि मिलिट्री के कर्नल ने अपने को कोई ऑफ रोडिंग वाले रास्ते पर बुलाया है, पता नहीं क्या करेगा। भगाता हूँ गाड़ी को। देखो गाइस इस टाइम पर ना मैं अपनी गाड़ी को लेकर के इस ऑफ रोडिंग वाले रास्ते पर आ चुका हूँ और बाकी कर्नल ने मेरे को इस रास्ते पे बुलाया। मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है कि उसने मेरे को इस रास्ते पर क्यों बुलाया। और यार एक तो ना कीचड़ इतना ज़्यादा है, बारिश का मौसम है, वेदर बहुत ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन ये जो कीचड़ है अपने चैलेंजर के लिए बिल्कुल भी बढ़िया नहीं है। और अगर मैं आज जिंदा बचा तो मैं ना जरूर से अपनी गाड़ी के 3 काम जरूर से करवाने वाला हूँ। एक तो इसके स्क्रैचेस वगैरह हटवाएंगे, ऊपर से जो भी इस पर डर्ट लगेगी वो हटवाएंगे और इसका कलर चेंज करवाएंगे। बस गाइस यही अपने को 3 काम करने हैं। अब जल्दी से ना अपनी गाड़ी को मैं लेकर के उसकी बताई हुई लोकेशन पर तो पहुंच ही गया हूँ, लेकिन उसने अपने को ठीक इसी लोकेशन पर बुलाया था और वो बोल रहा था एक अंडर कंस्ट्रक्शन ब्रिज बन ही रहा है, उसके जस्ट नीचे की साइड ही आना है। और मैं बिल्कुल वहां पर खड़ा हूँ और उस पर मैंने पता नहीं क्यों भरोसा कर रही है, मेरे पास वेपन्स वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। मैं सोच रहा हूँ कि एक जगह ना छुप करके खड़ा हो जाता हूँ, अभी अपनी गाड़ी को यहाँ पर खड़े रहने देते हैं और यही सही रहेगा। और वो बस आते ही होगा शायद से। ये पाइप्स के अंदर अगर मैं छुप जाऊँ तो ठीक है यार, इस पाइप्स के अंदर ना मैं बैठता हूँ और अगर कोई भी गाड़ी की आवाज़ आई तो मैं पक्का बाहर निकलूंगा। और अभी तक तो कुछ भी नहीं हो रहा है, सब कुछ क्लियर है। तो मैं सोच रहा हूँ कि ये मेरा एक मिनट, एक भाई कोई आवाज़ तो आ रही है मेरे को गाड़ी की, तो मैं एक काम करता हूँ इस पाइप के अंदर चलता हूँ जल्दी से, इससे पहले कि कोई मेरे को देख ले। देख रहे हो गाइस, वो जो गाड़ी है वो जस्ट क्लोज ही है अपने, क्योंकि साउंड आ रहा है गाड़ी का और वो एक रूबिकॉन आई है सामने से और वहां पर आकर के खड़ी हो चुकी है। ये कोई अंकल निकला, लेकिन ये कर्नल तो नहीं है बिल्कुल भी, जहां तक मेरे को लग रहा है। वो अपने चैलेंजर के पास गया हुआ है यार, और मेरे को लग रहा है कि ये कर्नल है। एक बार इसके पास चलते हैं और ये फ़ोन कर रहा है, इसका मतलब ये मेरे को ही फ़ोन कर रहा होगा। और एक मिनट मैं यहाँ पर हूँ और ये कर्नल है क्या? मिलिट्री की आउटफिट भी नहीं है ये। और यहाँ पर ये देख लो गाइस, घर के कपड़ों में क्या चंपू लग रहा है, मिलिट्री में तो अलग ही बातचीत लगती है। ठीक है भाई, इससे बातचीत करते हैं, इसने अपने को बुलाया क्यों यहाँ पर मिलने के लिए? देखो यार मेरी इससे बात हो चुकी है, मैं तो बिन बात के डर रहा था। ये कह रहा है कि इसने ना न्यू गाड़ी लिया, मतलब ये जो रूबिकॉन आज ही इसने परचेज करी है, तो ये तो बस इसकी ऑफ रोडिंग वगैरह करने के लिए यहाँ पर आया था और इसने अपने को बहुत ज़्यादा बड़ा काम दिया। तो मैंने इससे पूछा कि जो तेरा फ्रेंड था तूने उसको मार दिया, ये कह रहा है देख वो लॉस सैंटोस के लिए खतरा था, वो ना कहीं और का कर्नल है, उसको एक अंडर बेस पता है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा तगड़े तगड़े वेपन्स हैं और वो यहाँ का मिलिट्री का कर्नल बनना चाहता था मेरे को हटा करके। और इसको सही टाइम पर पता चल गया। इसने उस बेस का पासवर्ड पूछा, उसने पासवर्ड तो बता दिया है लेकिन बेस मालूम नहीं है। एक उसका फ्रेंड है मिलिट्री के कर्नल का जिसको ये मार चुका है, तो उसको बेस का पासवर्ड भी मालूम, मतलब पासवर्ड तो अपने को पता है, उसको बेस की लोकेशन पता है। तो बस अपने को उसका पीछा करके उसको पकड़ना होगा आज। और ये कह रहा है कि उसमें इतने ज़्यादा तगड़े वेपन्स हैं, माइकल तू भी देख करके हैरान हो जाएगा। और हाँ, ये अपने को ना एक लोकेशन लेकर के जा रहा है जो कि है चर्च। तो वो शाम के टाइम चर्च पर जरूर से आता है। और क्या कह रहा है, एक मिनट मेरे को समझ नहीं है, ऐसे बातचीत करते हैं यहाँ पर। ये इशारा कुछ कर रहा था और देखो गाइस ये यार कह रहा है कि तू मेरी गाड़ी चला और मैं तेरी गाड़ी चलाऊंगा, और मजा आएगा गाइस ये रूबिकॉन चला करके। और अगर ठुक गई तो समझ लो पूरी मिलिट्री मेरे को बहुत ज़्यादा गंदा पीट देगी, अगर नहीं ठुकी तो मज़ा तो आने ही वाला है इसको चला करके। तो एक काम करते हैं, तू चैलेंजर, अरे यार आराम से चलाना, बाकी मिलिट्री के कर्नल आप जैसे मर्जी गाड़ी को चलाओ, वैसे भी मैंने रिपेयर करना है। और ये रूबिकॉन की ऑफ रोडिंग करवा करके देखेगा यहाँ से चलेगी ये।
भाई ये प्रॉपर जा चुकी है यार, यहाँ से कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। एक मिनट में इसकी थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग करवा लूँ, लेकिन मैं अगर ठोक दूंगा तो वो मेरे को पीट भी सकता है। ठीक है गाइस, वो सामने की साइड ना अपने चैलेंजर को लेकर के जा चुका है और मैं इससे बिन बात ही डर रहा था। ये तो एक तरह से बढ़िया ही बंदा है, ये मिलिट्री की आउटफिट में ही बेकार लगता है मेरे को लग रहा है। वैसे तो ये बहुत ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन एक मिनट भाई अब ठुक गई होती यार ये रूबिकॉन। मैं तो ना इसको आराम से ड्राइव करने वाला हूँ क्योंकि इसमें जो पिकअप है वो बहुत ज़्यादा ही तेज है। अचानक से ये ऑफ रोडिंग वाला व्हीकल है ना तब करके, और उसको देख लो वो चैलेंजर से पूरी मिट्टी उड़ाता जा रहा है। और ये पागल को कौन बताए कि इसी की गाड़ी गंदी होगी क्योंकि इसकी गाड़ी पीछे की साइड है। चलो यार इस टाइम पर हम लोग हाईवे पर तो आ चुके हैं और यहाँ से अपनी रूबिकॉन को भगा करके देखते हैं कि कहाँ पर ये लेकर के जाएगा और वो कौन सी वाली चर्च है जहाँ ये लेकर के जाने वाला है। और चैलेंजर को यार आराम से चला, मेरे को तो डर ही लग रहा है कि लेस्टर से मेरे को डर लगता है, न जाने बूढ़े बंदों से क्यों मेरे को डर लगता है। अब भगाते हैं अपनी गाड़ी को और देखते हैं यार ये रेस लगाएगा क्या। एक काम करते हैं यहाँ से कट मैं मार दूंगा आराम से, आ जा यार रेस लगा कर रखे दिखा कर दम है तो चैलेंजर इतनी तगड़ी तेरे को गाड़ी दे दी है मैंने। कट मारते हैं थोड़ा सा और यहाँ से ना इधर उल्टा ही कट मार दिया भाई तुम्हारे भाई ने। और वो कहाँ पर रह गया? अरे भाई, अरे यार गाड़ी मेरी है, मैं इतना हैरान क्यों हो रहा हूँ यार, गाड़ी तो मेरी है और स्पीड तो होनी है। रूबिकॉन एक ऑफ रोडिंग व्हीकल है और चैलेंजर एक रेसिंग गाड़ी है, तो नॉर्मल सी बात है चैलेंजर जीतने वाली है, लेकिन पूरी जान लगाऊंगा मैं। देखो गाइस यार मैं ना पूरी ट्राई तो करूंगा इसको हराने की, लेकिन एक आधी बार मैं इसको ट्राई कर चुका हूँ, लेकिन यार चैलेंजर को नहीं हरा सकती रूबिकॉन, क्योंकि वो एक रेसिंग गाड़ी जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया। और ये क्या ड्रिफ्ट मार रहा है यहाँ यार, सुपर कार्स देख करके नॉर्मल बंदे भी ड्रिफ्ट कर रहे हैं और भगाते हैं यार। वो जो चर्च है ना वो थोड़ा दूर होने वाला है, अब मेरे को नहीं पता कितनी दूर होने वाला है, क्योंकि कर्नल तो कह रहा था कि अभी अपने को 1 घंटा पूरा लगने वाला है। लेकिन कुछ भी है, एक बार इंटीरियर दिखा देता हूँ आपको इस गाड़ी का। और पीछे की तरफ भी 2 सीटेड है, मतलब ये 4 सीटेड व्हीकल है। इंटीरियर तो नॉर्मल है और ऊपर एक सनरूफ है जो खुल भी जाएगा, ये देख रहे हो, ये एक तरह से कन्वर्टेबल है। अब जल्दी से ना गाइस अपनी इस रूबिकॉन को भगाते हैं, चलते हैं सीधा उसी चर्च की लोकेशन पर। देखो गाइस इस टाइम पर ना हम दोनों लोग अपनी गाड़ी को लेकर के उस चर्च के बहुत ज़्यादा क्लोज पहुंच चुके हैं। और ये ना ऑफ रोडिंग कर रहा था तो लॉस सैंटोस से बाहर था और वो जो चर्च है लॉस सैंटोस के बीच में ही है कहीं पर। अब जल्दी से चलते हैं और अपने को बस एक निशानी याद रखनी है कि उस बंदे की एक लग्जरी गाड़ी होगी, हमें शक्ल बिल्कुल भी मालूम नहीं है, हमें तो बस बंदे का पता करना है। और मिलिट्री गर्ल को मेरे को लगा था कि इसको पता होगा, लेकिन भाई साहब इसको भी नहीं पता। लेकिन यहाँ पर वो क्या रहा है लॉस सैंटोस के बंदों को पता नहीं भाई, पर क्या ही कर रहे हैं ये लोग। और हम लोग फाइनली पार्किंग में तो पहुंच चुके हैं, अपनी गाड़ियों को जल्दी से पार्क करते हैं यहाँ पर। और देखो पीछे की साइड ग्रेवयार्ड है और यहाँ पर चर्च है। और एक गाड़ी तो मेरे को लग्जरी से यहाँ पर ही नज़र आ चुकी है जो कि ये है, और बहुत ज़्यादा बढ़िया। लेकिन यहाँ पर बस डेड बॉडी जाती है इस गाड़ी में।
इसके अंदर कुछ नहीं है ना, लेकिन खाली खाली है, होगा शायद से कुछ। अब जल्दी से ना हमें थोड़ा इसकी पार्किंग में जाना होगा। ये चर्च है जहाँ पर अपने को आना था। अब ये नहीं पता हम लोग किसके लिए आए हैं, लेकिन उसकी एक निशानी है, उसके पास बढ़िया सी कोई गाड़ी होने वाली है, लग्जरी या सुपर ये तो नहीं पता, लेकिन होने तो उसके पास तगड़ी गाड़ी है। चलते हैं यार, वो तो देख कर ही पता चलेगा गाड़ी कैसी होने वाली है। लेकिन एक मिनट, यहाँ पर एक रोल्स रॉयस मेरे को नज़र आ चुकी है, लेकिन भाई अपने को तो स्टार्टिंग में गाड़ी दिख गई है यार, ये तो बहुत ज़्यादा लग्जरी है। लेकिन एक कमी है, ये ओरिजिनल नहीं है, ये एक डुप्लीकेट वर्जन है। तो कर्नल तेरे को लग रहा है कि ये गाड़ी हो सकती है वैसे? क्योंकि मेरे को नहीं लग रहा, क्योंकि ना कर्नल कह रहा था कि वो बंदा कुछ ज़्यादा अमीर है और एक बढ़िया सी गाड़ी लेकर के आएगा, तो इसको भी शायद से नहीं लग रही है। और ये बेकार सी गाड़ी तो ये तो बिल्कुल नहीं हो सकती, ये फिर भी ये भी नहीं हो सकती यार, दोनों सिंपल सी हैं। तो एक ट्रक खड़ा हुआ है और एक मिनट, एक मेरे को शेवरलेट नज़र आ चुकी है यहाँ पर, और ये पक्का हो सकती है, ये एक सुपर गाड़ी है, ओरिजिनल ब्रांड है। और तेरे को क्या लगता है ये हो सकती है कि नहीं हो सकती? मेरे को तो लग रहा है कि यार ये हो सकती है। देख रहे हो गाइस, ये कह रहा है कि हाँ ये गाड़ी हो सकती है शायद से, और अभी भी वो चर्च के अंदर ही है। तो बस अपने को ना क्या काम करना है, चर्च में जा करके उसको देखना होगा, जैसा भी है, मतलब जो भी वो बंदा है उसको एक बार पकड़ना अपने को। और वेपन्स तो अभी मिलिट्री के कर्नल ने अपने को बोला था कि नहीं लेकर के आने। और चर्च के अंदर हम लोग पहुंच गए हैं। देख रहे हो भाई सबके सब आगे की साइड खड़े हुए हैं, और अपने को भी थोड़ा सा ना चल करके आगे की साइड खड़े हो जाना चाहिए। किसी प्रेयर वगैरह भी कर लेते हैं। और बाकी ना देख रहे हो गाइस, जितने भी बंदे हैं इन्हीं में से कोई वो बंदा है जिसको हम लोग पकड़ने के लिए आए हैं। एक बंदा पीछे की साइड खड़ा हुआ है जो तगड़ा सा मेरे को बिजनेसमैन लग रहा है, लेकिन नहीं यार वो भी नहीं हो सकता। तो मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा क्लोज चलता हूँ। और ये भी नहीं हो सकता, एक बंदा सामने खड़ा है शायद से, वो भी नहीं हो सकता। और बाकी तो ये भाई ये बंदा नहीं है जो पीछे की साइड खड़ा है, ये शायद से शक कर रहा है और पीछे की साइड ही देखता जा रहा है, देखता जा रहा है। लेकिन अब थोड़ा सा ना हम लोग वेट करते हैं, वो बंदा है कि नहीं वो तो बाद में पता चलेगा। तो उस साइड खड़ा है, ठीक है, इसने तो हाथ पैर जोड़ लिए यहाँ पर, तो ठीक है मैं भी यहाँ पर खड़ता हूँ। और अपने को ना हर एक बंदे पर नज़र रखनी है, जो वो बंदा निकला उसकी तो हम लोग गेम बजा देंगे। तो वो पूरी एक्टिंग वगैरह कर रहा है आकर के अंदर। देखो यार कुछ भी समझ ही नहीं आ रहा बंदा कौन है। हमें 20 से 25 मिनट हो चुके हैं, अब ना बाहर चलते हैं। और मेरे पास एक प्लान है, जो भी उस कैमरो में बैठा, जैसे भी उसमें बैठा शेवरलेट में, तो समझ लो वही उसका मेन बॉस है। अब जल्दी से ना मैं चलता हूँ बाहर की साइड, बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो एक काम करते हैं, थोड़ा सा ना पार्किंग के यहाँ खड़ते हैं यार, सही है। अम्ब्रेला वगैरह भी पड़े हैं ना गाड़ी में इसकी। जा तो एक काम कर, अम्ब्रेला लेकर के आ। नहीं, इसको मैं तू तड़ाक से नहीं बात करूंगा। सर आप एक काम करो, अम्ब्रेला वगैरह लेकर के आओ और फिर हम लोग यहाँ पर खड़ते हैं और ये जगह पूरी परफेक्ट रहेगी अपने लिए। देखो गाइस, एक ही अम्ब्रेला था इसकी गाड़ी में, उसी में अपने दोनों को एडजस्ट करना पड़ा। और बाकी ना हम लोग बहुत ज़्यादा नज़र तो टिका कर रहे हैं अपनी गाड़ियों पे, मतलब जितनी भी यहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी हैं, और अभी तक अपने को कोई भी बंदा नज़र नहीं आया है। और एक डोर तो ओपन हुआ है, एक मिनट, एक बंदा निकला है चर्च के अंदर से। यार अगर ये हो तो मज़ा ही आ जाएगा। और ये देख रहे हो गाइस, उस गाड़ी के पास से तो निकल गया है और ये किसी और गाड़ी में जा कर के बैठ चुका है। इसका मतलब ये भी वो बंदा नहीं है, ये भी आया था प्रेयर वगैरह करने के लिए चर्च के अंदर और ये अपनी गाड़ी को लेकर के जा चुका है। और हमें 90% भरोसा ये है कि वो जो भी बंदा है, वो जो शेवरलेट खड़ी है पक्का उसकी हो सकती है। देखो यार वो तो नहीं निकला, लेकिन अभी भी ना हमने हार बिल्कुल भी नहीं मानी है। अभी भी हम लोग यहाँ पर बंदे की तलाश कर रहे हैं। एक बंदा और निकला चर्च से और आपको दिख ही रहा होगा सामने की साइड, वो बंदा शेवरलेट को देख रहा है। मेरे को लग रहा है कि यही है, इसी को अपने को पकड़ना होगा। और ये शेवरलेट के पास ही जा रहा है, तो भाग करके चल। अरे नहीं, मैं इसको भाग करके पकड़ने जा रहा था, लेकिन ये यार किस में आया था यार, ये तो मेरे को लगा शेवरलेट में जाएगा, लेकिन ये बंदा किसी और ही गाड़ी में जा चुका है। अब देखो दो लोग निकल चुके हैं। अब बिल्कुल भी मेरे को समझ नहीं आ रहा कि वो कौन हो सकता है भाई। देखो यार यहाँ पर एक लेडी आई है और वो भी शेवरलेट को देख रही है। और क्या ही यार, सब लोग शेवरलेट को देख रहे हैं क्योंकि वो गाड़ी है ही इतनी अट्रैक्टिव। और उसके बाद अपनी अपनी गाड़ी ले जा करके वो लोग ले जा रहे हैं। और इन आंटी को क्या तकलीफ है, आते इन्होंने ड्रिफ्ट कर दिया है और ले गई है अपनी गाड़ी को। अब वो शेवरलेट अकेली खड़ी है। अब जो भी आया, यहाँ पर टोटल 3 गाड़ियाँ हैं। बस यार शेवरलेट वाला बंदा आ जाए तो हमें बारिश में नहीं खड़ना पड़ेगा, मज़ा ही आ जाएगा जैसा भी होगा। बाकी यार यहाँ पर ना अब बहुत ज़्यादा टाइम हो गया वेट करते करते, बारिश में मेरे को लग रहा है कि नमूनिया हो जाएगा मेरे को। और यहाँ पर एक बंदा हो रहा है और मैं तो इसको बोल रहा हूँ कि यार अब जल्दी से ना चलते हैं, इधर कोई भी फ़ायदा नहीं है। लेकिन ये भी देखने नहीं आया यार, यही वो मालिक है इस गाड़ी का। अम्ब्रेला को रखो अंदर और एक काम करते हैं। ठीक है सर मैं साइड हो गया हूँ, लेकिन इसका अरे यार मैं नंबर नोट कर लेता तो लेस्टर से हैक करवा सकते थे। और ये अगर हम लोग काम करते हैं तो कर्नल कह रहा था कि मैं तेरे को एक गिफ्ट दूंगा, अब वो तो नहीं पता कि क्या करने वाला है। अब शेवरलेट उसकी आराम से आ रही है, शायद से उसको अपने ऊपर शक नहीं है बिल्कुल भी। अपनी चैलेंजर में बैठते हैं, यहाँ से रिवर्स गियर डालते हैं अपनी चैलेंजर का, और वो रेड लाइट पर ही रुका है शायद से, मेरे को लग रहा है। अरे यार अब अरे ठुक गई भाई, ठीक है यार आज ही कलर चेंज कराना तो सब कुछ आज ही हो जाएगा।
यहाँ पर मैं पहुंच तो गया हूँ, लेकिन कहाँ गई भाई शेवरलेट, मेरे को बिल्कुल भी नजर ही नहीं आ रही है। देख रहे हो गाइस, जैसे तैसे तुम्हारे भाई ने इसका पता तो लगा लिया है और ये सामने की साइड जा रहा है और मैं भी इसके पीछे जा रहा हूँ। एक बार अगर अपने को इसका घर पता चल गया तो समझ रहे हो हम लोग इसको पकड़ सकते हैं। और इसको शायद से मेरे ऊपर शक ना हो जाए तो सही है। शक तो नहीं हो गया ना इसे? ये रॉन्ग साइड जा रहा है। एक मिनट, वैसे अगर शक ना हुआ होता तो ये रॉन्ग साइड नहीं जाता, मेरे को तो ऐसा लग रहा है। और ये इस टाइम पर रॉन्ग साइड जा रहा है और फिर राइट लेफ्ट करता ही जा रहा है। तो एक काम करता हूँ, मैं भी अपनी ना गाड़ी को इसके जस्ट पीछे लगाने वाला हूँ। और यार ये ना मेरे को लग रहा है कि इसको मेरे ऊपर शक तो हो गया है, ये कट मार रहा है और ड्राइविंग बहुत ज़्यादा अलग सी कर रहा है। और मैं भी भाई हार बिल्कुल भी नहीं मानने वाला, मैं भी अपनी गाड़ी को भाई पीछे लगाऊंगा। एक मिनट, एक मिनट, जल्दी से ना इसको इधर से पीछे लगाते हैं। और ये कहाँ गया यार, वो रुक रहा है बीच बीच में, फिर भगा रहा है अपनी गाड़ी को। मेरे को पक्का लग रहा है कि इसको ना गाइस शक हो गया अपने ऊपर। देखो गाइस यार, जैसे तैसे तुम्हारे भाई ने इसको पकड़ ही लिया है, ये बस मेरे सामने की साइड ही है और इसको शायद से अभी मेरे ऊपर शक नहीं हुआ है जहां तक मेरे को लग रहा है। लेकिन ये नहीं यार, इसको शक हुआ हुआ है मेरे ऊपर। देख रहे हो गाइस, ये लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट गाड़ी को कर रहा है, लेकिन इतनी जल्दी मैं इसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। और इसकी शेवरलेट है, अपनी चैलेंजर है, मैं ठोकूंगा बिल्कुल भी नहीं। एक काम कर, अरे नहीं मेरे पास वेपन, यार वो भाग गया, मेरे पास तो वेपन नहीं है यार। एक तो कर्नल ने चर्च में घुसने के लिए वेपन अलाउ नहीं करे और ऊपर से पकड़ने भी मैं इसको बिना वेपन के ही आ गया हूँ। और तू ठोक दे बिन बात के, अलग ही इसको चुल मची है। अब जल्दी से अपनी गाड़ी को मैं यहाँ से भगा करके सीधा आगे की साइड लेकर के चलता हूँ। एक तो बारिश का मौसम है, बहुत ज़्यादा स्लिप कर रही है अपनी गाड़ी, और वो भाग करके आगे की साइड ही होगा कहीं। मैं जल्दी से ना उसका पीछा करता हूँ। यार वो भाग ना गया हो, बाकी सब कुछ सही है, लेकिन एक मिनट, ये धमाके कौन कर रहा है इधर? वो पीछे की साइड है क्या मेरे भाई? ये पीछे की साइड, ये मेरे को पकड़ रहा है कि मैं इसको पकड़ रहा हूँ? लेकिन एक मिनट, नहीं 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 भाई, अपनी गाड़ी ठुक गई और मैं नीचे की साइड ही गिर गया हूँ। और वो कहाँ गया यार? वो एस्केप हो गया, मेरे को उठना पड़ेगा जल्दी से। और यार वो अपनी गाड़ी लेकर के भाग गया है, मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आया वो छुप करके कहाँ बैठा था। तो एक काम करता हूँ, जल्दी से ना अपनी चैलेंजर को लेकर के उसके पीछे चलता हूँ। यार जस्ट मेरे क्लोज था वो, पर भाग के निकल ही गया, पता नहीं कहाँ पर, ज़्यादा दूर नहीं गया होगा। मेरे को भी ना अपनी गाड़ी को भगा करके जल्दी से आगे की साइड चल लेना चाहिए। और मैं सोच रहा हूँ मिलिट्री के कर्नल को कॉल कर दूँ कि यार वो एस्केप हो गया है। और बाकी एक मिनट, उसका कलर लेफ्ट राइट, यार ये रहा, ये कितना ज़्यादा चला बन रहा है। एक मिनट, नहीं ये क्या, अरे नहीं यार, मैं पुलिस स्टेशन में ठुक चुका हूँ आकर के। और यहाँ पर मेरी गाड़ी, चलने पे नहीं आ रही है यार। मैं उसको पकड़ रहा था कि वो मेरे को पकड़ रहा था कि क्या सीन हो गया यहाँ पर। और जल्दी से ना मेरे को अपनी गाड़ी को जैसे तैसे रिवर्स करना पड़ेगा। और पीछे की साइड देख रहे हो यार, अपनी गाड़ी गंदे तरीके से ठुक चुकी है। अरे यार मैं इसको निकालूं तो निकालूं कैसे, मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है। और मेरे को यार वेपन भी चाहिए होंगे, वेपन के नाम पे कुछ भी नहीं है। अब जल्दी से मैं मिलिट्री के कर्नल को एक बार कॉल कर लेता हूँ। मेरी गाड़ी पूरी फंस चुकी है, ये तो यहाँ से बिल्कुल भी नहीं जाने वाली यार। अब मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ। तो मेरी गाड़ी ठुक चुकी है, कर्नल से मेरी पूरी बात हो गई है। कर्नल कह रहा है कि वो बंदा निकल गया, मैंने बोला हाँ निकल गया, और ये बहुत ज़्यादा चालाक बंदा है। तो कह रहा है मेरे को पता था कि तू अभी नहीं पकड़ पाएगा उसको, और एक बार उसने भी ट्राई करी थी पकड़ने की, वो भी नहीं पकड़ पाया। और मैंने बोला कि भाई जल्दी है, मेरी गाड़ी फंस चुकी है, मेरा दिमाग खराब हो रहा है। लेकिन एक मिनट सर, तुम मत ठोक देना मेरे को। यहाँ पर ये पुलिस वाला एक, अरे नहीं, मैं पुलिस स्टेशन में आकर के ठोका हूँ और इसने अपने ऊपर एम कर लिया। ये कह रहा है कि तू ड्रिंक करके ड्राइव कर रहा है और चुपचाप अंदर की साइड चल। और मेरे को यार इसके साथ जाना पड़ेगा। भाई पागल ही हुआ पड़ा हूँ मैं तो आज, अपनी गाड़ी ठुकवा ली और मेरे को लग रहा है ये मेरे मत्थे पे पिस्टल ठोक देगा। और चल रहा हूँ सर, बस गन मत चलाना बिल्कुल भी, मैं तुम्हारे साथ साथ ही चल रहा हूँ। और क्या मुसीबत है भाई, बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा। ये कह रहा है कि तेरे को अंदर प्रिजन में करना पड़ेगा और तेरे को फाइन पे करना पड़ेगा। भाई मन कर रहा है ना इसको ठोक दूं। मेरे को लग रहा है कि ये मेरे को अंदर ले जा करके बहुत ज़्यादा पीटने वाला है, कुछ ऐसी सी फीलिंग आ रही है मेरे को। और यार क्या सीन है, वहाँ से निकला यहाँ करके फंस गया हूँ। और ये कह रहा है कि चुपचाप इस सेल के अंदर आ जा, नहीं तो मैं तेरे गोली ठोक दूंगा। और नशे में ड्राइविंग कर रहा है, तेरे को शर्म आती है कि नहीं आती है। और आ रहा हूँ सर, मैं जा ही रहा हूँ सर, अरे जा रहा हूँ सर, मत मारना, ये लॉक है तुम्हारी जेल तो खोल लो पहले, लॉक है भाई, उसमें क्या घुसूँ मैं। देखो यार इस सेल के अंदर आ गए हैं और पता नहीं अब मेरा होगा क्या। पुलिस ने मेरे को पकड़ लिया है और ये कह रहा है कि तेरे ऊपर मैं फाइन लगाऊंगा और केस भी डालूंगा ड्रिंक एंड ड्राइव वाला। मैं इसको बोल रहा हूँ सर मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा था, मैं तो किसी फ्रेंड का पीछा कर रहा था, आज हमने गाड़ी ली थी तो हम लोग रेस कर रहे थे। तो ये कह रहा है कि रेस लीगल नहीं है, इलीगल है। और यार ये अपने पुलिस फोर्स वगैरह बुला रहा है, मेरे को तो लग रहा है क्या ही यार, मेरी तो ज़िंदगी पूरी बेकार हो रखी है, मेरे को तो ऐसा लग रहा है। अब पता नहीं आप कितना टाइम तक सड़ना पड़ेगा, बैठता हूँ चुपचाप से, देखा जाएगा। देखो गाइस मैंने इन्हें बोला कि मेरी कोई गलती नहीं है, तुम मेरा पूरा चेकअप करा लो भाई, मैंने ड्रिंक वगैरह नहीं करी है और एक फ्रेंड से रेस लगा रहा था, उसके लिए तुम मेरे से फाइन लेना चाहते हो तो ले लो। ये कह रहा है कि नहीं तेरे ऊपर बहुत तगड़ा केस पड़ने वाला है। लेकिन एक मिनट, ये कर्नल आ गया और देख रहा गाइस उसको सब सल्यूट कर रहे हैं और ये कह रहा है कि चुपचाप मेरे साथ चल, तेरे को किसने बोला था यहाँ पुलिस स्टेशन पर गाड़ी ठोकने के लिए, मैंने नहीं ठोकी गाड़ी यार। पता नहीं भाई, देख रहा हूँ गाइस मिलिट्री कर्नल को देखते ही सब सल्यूट वगैरह करने लग चुके हैं और मन कर रहा ना मुंह तोड़ करके रख दूं इसका। और कह रहा है कि बस चुपचाप निकल ले इधर से, नहीं तो केस बड़ा तगड़ा पड़ने वाला है। और जाना कहाँ से, हटेगा तभी निकलूंगा ना मैं। और यहाँ पर अपनी चैलेंजर खड़ी हुई है जो कुछ बेकार हो गई है। तो एक काम करते हैं, यहाँ से निकलते हैं। और बाकी ये कैसे जाएगा मेरे को समझ नहीं आ रहा है अब। अच्छा ये अपने रूबिकॉन लेकर के आया हुआ है और निकलते हैं। बाकी ये कह रहा है कि थोड़ा दूर चल करके वहाँ पर बातचीत करते हैं। देख रहे हो भाई मिलिट्री कर्नल की पावर, ये तो ना भाई आया जस्ट इसको सब सल्यूट मारने लग गए और उसके बाद इसने अपने को प्रिजन से बाहर निकलवा लिया है। और अब जल्दी से ना अपने को ना कोई जगह रोकनी पड़ेगी अपनी गाड़ी जहाँ पर हम लोग बातचीत कर सकें। और ये वही चर्च आ चुकी है, तो एक काम करते हैं अब जल्दी से ना हम लोग इस चर्च की यहाँ पर पार्किंग में रोकते हैं गाड़ियों को और एक बार चल करके ना मिलिट्री अकाउंट से बातचीत करता हूँ और अब देखते हैं कि हम लोग कर क्या सकते हैं। देखो यार मैंने इससे बात यहाँ पर कर ली है और कर्नल कह रहा है कि मेरे को इतना पता है कि वो बहुत ज़्यादा चालाक बंदा है, वो कुछ भी कर सकता है क्योंकि उसके पास एक बहुत तगड़ा बंकर है जो कि लॉस सैंटोस में है और उसके अंदर बहुत तगड़े वेपन्स हैं। अगर वो अपने को मिल जाएंगे तो मेरी मिलिट्री तगड़ी हो जाएगी और उसमें से कुछ वेपन्स मैं तेरे को दे दूंगा, मिलिट्री का ऑफर भी दूंगा और तेरे लड़के जिमी को मिलिट्री ज्वाइन भी करवा सकता हूँ। इतने कुछ इसने अपने को फैसिलिटीज़ वगैरह बता दी हैं, लेकिन सुनने में तो बढ़िया लग रहा है। और ये कह रहा है कि देख कोई दिक्कत की बात नहीं है, आज वो अपने हाथ से निकल गया लेकिन आज रात को हम लोग उसको पकड़ लेंगे क्योंकि वो एक पार्टी में जाने वाला है और आज ना वो पार्टी डेली होती है एक जगह पर और वो उसी पार्टी में जाएगा, या तो वो कसिनो जाता है या तो पता नहीं किसी और जगह का प्लाजा का नाम लिया वहाँ पर जाता है। और अपने को उनमें से किसी भी एक जगह पर जाना है पूरा पता करवा करके। ये कह रहा कि मैं पता वगैरह करवा लूंगा जैसा भी होगा। और माइकल बस तू घर पर जा करके नहा धो करके तैयारी कर और कोशिश कर कि तू एक लग्जरी गाड़ी लेकर के जाए जो कि है रोल्स रॉयस या कुछ ऐसी गाड़ी जो बहुत ज़्यादा महंगी है, बेंटले रोल्स रॉयस जैसी। अब तेरे को उसका जा करके जुगाड़ करना पड़ेगा और हमें ना गाइस अमीर आदमी बन करके उस पार्टी में जाना होगा। उसके बाद हम लोग उस बंदे को ढूंढेंगे। हमने थोड़ा बहुत तो उसको देख लिया है, जैसा भी वो था एक शेवरलेट में आया था और वो लग्जरी गाड़ियों में आता है जो कि रेसिंग कार होती हैं। तो ठीक है यार अभी तो हम लोग चलते हैं और आज ही रात को अपने को निकलना होगा उस पार्टी के लिए। तो रोल्स रॉयस का भी जुगाड़ लगाना आज ही अपने को, तो सीधा ना मैं बैनी को कॉल करता हूँ और देखते हैं यार क्या होने वाला है, वो बंदा अपने हाथ आएगा भी कि नहीं आएगा। तो चलो गाइस यार अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जाकर के जरूर से लाइक कर देना, चैनल पर चैनल को भी जरूर से कर दो सब्सक्राइब। 3,20,000 के बहुत ज़्यादा क्लोज है तो गाइस जल्दी से जाकर के सबके सब सब्सक्राइब कर दो। और हाँ गाइस यार एक चीज़ और कमेंट्स में बताना, वीडियो की टाइमिंग क्या होनी चाहिए, जिस टाइम पर बोलोगे जिस पे मैक्सिमम कमेंट्स आएंगे तो हम लोग उसी टाइम वीडियो को पोस्ट करेंगे। तो मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye guys, love you all.